Hello friends, welcome to my youtube channel Success Work. My name is Shivam. Guys, आज का वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है जो सेल्स में जॉब करते हैं। Guys, as a sales person हम लोगों ने कभी ना कभी तो ये सेंटेंस यूज़ किया ही है, how may I help you. But इसके बाद भी हमें product को सेल करने में बहुत प्रॉब्लम आती है गाइज़, क्योंकि हमें कस्टमर के सामने product को प्रमोट करना नहीं आता है गाइज़। किन स्टेप्स पे फोकस करना चाहिए वो हमें नहीं पता रहते गाइज़। आप किसी भी फील्ड में सेल्स करते हो, चाहे आप बी टू बी सेल करते हो, चाहे आप डायरेक्ट सेल करते हो, इंडिविजुअल सेल करते हो, इंडोर सेल करते हो, आउटडोर सेल करते हो या M L M product sale करते हो गाइज़, कुछ भी सेल करते हो, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। First of all please subscribe my YouTube channel Success Work, like and share. Friends, किसी भी product को कस्टमर के सामने प्रमोट करते टाइम हमें सिर्फ दो चीज़ों पे फोकस करना चाहिए। पहला है फीचर, दूसरा है बेनिफिट। गाइज, ये दो पॉइंट ऐसे हैं जिन्हें आपने अच्छे से डिस्क्राइब कर दिया तो आपकी डील कभी भी ब्रेक नहीं हो सकती है गाइज। चलिए डिटेल में समझते हैं पहले फीचर को गाइज। हर एक product में अच्छे फीचर होते हैं गाइज, बस डिपेंड ये करता है कि एक सेल्स पर्सन को अपने product के सारे फीचर की जानकारी होनी चाहिए गाइज। नॉर्मली देखा ये गया है जो एक अच्छा कंज्यूमर होता है उस product का, वो उसके बारे में ज़्यादा जानकारी रखता है गाइज। मैं यहाँ पर ये नहीं कहता हूँ कि आप अपनी कंपनी के सारे एक्सपेंसिव product को परचेज़ कीजिए, उनको यूज़ कीजिए, बाद में कोई फीचर बनाइए गाइज। मैं ये कहता हूँ कि आप अपने रेगुलर कस्टमर से उनका फीडबैक नोट डाउन कीजिए। ज़्यादातर कस्टमरों ने जिस फीडबैक को बोला है आप उसको अपनी पिचिंग लाइन में ऐड कीजिए, इजीली आपके सेल को इंक्रीज़ करने में बेनिफिट होगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं benefits को। किसी भी product के लिए अगर फीचर इम्पोर्टेंट पॉइंट है तो बेनिफिट मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है गाइज। आपका product जब तक सेल नहीं हो सकता, जब तक आप अपने product को कनेक्ट नहीं कर सकते कस्टमर की लाइफ से। आपको बताना पड़ेगा कस्टमर को कि क्या यूज़ है उसकी लाइफ में आपके product का। गाइस, कभी भी आप कस्टमर को कन्विंस मत कीजिए, आप कस्टमर को कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए, अपने product से कस्टमर की लाइफ को कनेक्ट करिए। आप सिर्फ कन्विंस करके वन टाइम सेल कर सकते हैं गाइस, आप कनेक्ट करके अपनी सेल को फ्यूचर तक रन कर सकते हैं गाइस। जो आपके नॉर्मल कस्टमर हैं वो सिर्फ कन्विंस करने से वन टाइम रहते हैं गाइज। अगर आपने कनेक्ट कर दिया, जो नॉर्मल कस्टमर है वो रेगुलर कस्टमर में कन्वर्ट हो जाते हैं गाइज। इसलिए कोशिश कीजिए अपने product के साथ कस्टमर की रियल लाइफ को जोड़ने की कोशिश कीजिए गाइज। गाइज, यहाँ पर छोटी सी स्टोरी समझा बता के आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि कैसे करना है आपको। गाइज, एक लड़का अपने पापा से डिमांड करता है कि उसको बाइसिकल चाहिए। अब यहाँ पर पापा साफ मना कर देते हैं गाइज।
लड़का क्या करता है कि काफ़ी फीचर बताता है पापा को कि हाँ पापा ये फीचर है, वो फीचर है, काफ़ी फीचर बताता है। अब पापा का तो डिसीज़न ना ही है तो उन्होंने बोल देना है कि नहीं है, अभी कुछ नीड नहीं है हमें बाइसिकल की, तो नहीं चाहिए। अब लड़के को बात समझ में आ गई है कि कन्विंस करके कुछ नहीं होना, अब उसे कनेक्ट करना है। कनेक्ट कैसे करना है, तो लड़का एग्जांपल बताता है कि पापा अगर मेरे पे बाइसिकल होगी तो आपको मेरे को डेली स्कूल तक अप एंड डाउन करने के लिए कोई नीड नहीं पड़ेगी, मैं खुद ब खुद अप एंड डाउन कर सकता हूँ। बेनिफिट वन, हाँ पापा को समझ में आ रही है बात। पापा जो मम्मा ग्रोसरी का आइटम लेके आती है वो मैं खुद लिफ्ट करके बाइसिकल पे इजीली ला सकता हूँ। हाँ समझ में आ रही है। पापा जो हम आपके लिए काम जो पड़े होते हैं उनको मैं इजीली कर सकता हूँ, छोटे मोटे काम। अब पापा को अपना बेनिफिट समझ में आ रहा है कि हाँ मेरा काफ़ी हद तक काम लड़का कर देगा अगर उसको बाइसिकल मिल जाए तो। तो यानी कि पापा ने हाँ कर दी कि भाई बेनिफिट, पहले लड़के का जब फीचर बताया था पापा को तो उनको साफ ना आती, पर जब उनने बेनिफिट यानी कि बाइसिकल को अपनी लाइफ में कनेक्ट करके पापा को बताया कि हाँ ये बेनिफिट हो रहे हैं और ये कनेक्ट कनेक्टिंग product है हमारी लाइफ से, तो पापा इजीली हाँ कर देते हैं और उसको बाइसिकल दे देते हैं गाइस। इसीलिए सिर्फ मेरा पॉइंट यही है कि आप कन्विंस मत कीजिए कस्टमर को, कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए। हर एक प्रोडक्ट में अच्छी चीज़ें होती हैं, आप सिर्फ कोशिश कीजिए, सोचिए कि आपके प्रोडक्ट कस्टमर की लाइफ में कैसे रन कर सकता है guys. Thanks for watching this video, bye bye.